तबदीली अते विकास कुद्रत दा बुनियादी असूल है तरक रूप विच इस दा पाव है के कुद्रत अपने रास्ते विच और वालियां रुकाव्टा दी प्रवा कीते बिना बे रोक विकास करती है क्यों जो कुद्रत सर्ब व्यापक है ओ जानदार अते निर्जिंद अकारा अते समुचे प्राणियां राही मूर्ती मान हुंदी है मनुख कुद्रत दा सब तों शुद्र अते सूजवान पर गटाओ है कुद्रत दे मूल सदाथ अनुसार ही मनुख वी बे रोक विकास करदा जानदा है अते इंज नाल ही उस दे संकलप, विचार तारा, सब्याचार, तार्मिक विश्वाश, आर्थिक अते समाजिक विवस्था वी विकास करदे है जदो पुराणियां विचार तारवा, अते समाजिक कद्रा कीमता वेला विहाजां दिया हैं ता महाँ व्यक्तियां वनों विक्सत कीती हैं करंती कारी प्रनाडियां उनादी जगा लें दिया हैं इमें ही जदों ब्रह्मन वाद जां आम पाशा विच्छ हिंदू मत जो मुडले रूप विच्छ वर्न अते जात प्रबंध ते अधार्त है जो मानवता दर्मियान शूत शात अते नफरत फैलाउंदा सी समाज दे अंगौले हिसे लई असैन योग अते अपरा संगक बन गया तप महान करंती करी गुरु नानक ने जर्मलेया जिसने देश दे गाल साड़ चुके प्रबंध विच करंती करी सतो आरले आके दब्बे कुछले अंगौले अते त्रिसकारे होई लोकां दा निस्तारा करंदा उपराला कीता गुरु नानक पहले अजहे महान पेगंबर सान जिना हिंदू समाज दे निराले प्रांतु करना योग वरन जाती प्रबंध दा गंबीर नोटस ले उनाने सपष्ट रूप दे विच पक पाती वरन अते जात प्रबंध नू रद कीता अते अलान कीता के जात रांग अते संपरदायकता दे पेड़ पापतो बेना सब मनोख ब्रापर हन आपने फालसफे नू अमली जामा पहनाओन खातर उना आपने नवे मत दे दरवाजे सब तरमा जातां अते रंगां दे लोकां लिखो देते ब्रामणा दा ए विश्वाश अते परचार सी के वेद दैवी बाणी हन पावें के एक कथेत रब्बी इलहाम वाले तरम ग्रांत किरना योग वर्न प्रबंध अते मनुखता दी बनावटी वंड़ दे सोत हन गुरु नानक ने बुत पूजानू रद कीता अते हिंदूआं वल्लों अपनाए अते परचारे जान्दे सारे गैर कुदरती रसमोरे वाज़ां दा त्याग कीता उनाने हिंदू समाजवित परचलत रहसवाद अते अंध विश्वाशानू भी ठकुलाया मुकरी गल के उनाने साफ शब्दां वेच हिंदू तरमनू मननतों इनकार कर दिता खुदाना खास्ता जे उनाने वेदा शास्तना ते पुराणा ता खंडन अते हिंदू तरमनी नखे दी हिंदू राज जा राम राज दोरान कीती हुं दी ता उनानों काफर कह के सूली चिडा जता जादा अजेहा होना इसलाई संभव सी क्योंके हिंदू हंकारी अते तंग दे लहान पामें के उदावा अते दिखावा इस तों उल्ट कर दे हान गुरू साहिव कोड अलाक एक अनपव शक्ती अते दूद रिष्टी सी इसे कारण ही उना अपने पुत्तर शिरी चांदनू आपना जानशी नहीं था पया क्योंके उजान दे सन के शिरी चांद रहासवादी हिंदू तरवल चुका आसे जेस हिंदू तरवनू गुरू साहिप पहला ही रादगार चुके सा उना ने गुरू गदी पाई लैना जी जिना दा नाम बाद विच अंगद रख्या गया उना नू सौंपी जे शिरी चांदने अपने पेतादी जगा लई हुंदी तर सेख तरम मोड हिंदू तरम विच पल्ट गया हुंदा एट तौकला ठीक थाबत हुआ क्योंके शिरी चांदने एक हिंदू संपरदाए जे अधिसनू अधासी केंदे ने एधि स्था बना कीती जे दे अन्याए अधासीन अते विरागी सादु हान एथों पर तक है के शिरी चांद दी अधासी संपरदाए गुरु नानक दे मात अते फलस्फेतों बिलकुल उल्ट है फ्रीद कोट जिले दी मुक्तसर सब डिविजन दे पेंड नांगे दी सराविखे कती मार्च 1504 नू जनमे गुरु अंगद अमरत सरदे बासर के पेंड वेच पांज माई 1489 नू जनमे गुरु अमरदास अते 24 स्तंबर 1594 नू जनमे गुरु रामदास जी ने पहले गुरु गुरु नानक साहब जी दुवारा जगाई जोदनू उतिशा अते लगन अन अगे तोरेया गुरु रामदास जी ने 1589 वेच गिलवाडी सुरतान विंड अते गुम टाली पेंड दे वस नीकातों सात सोर पैयां बदले एक जमीन दा टोकडा खरीद दिया अते इस विच पवित्र सरोवर्दी नी रखी गुरु अर्जन देव जी जना 15 अपरेल 1530 विच गुएदवाड विखे जनम लिया अते ती मई सोड़ा सो शे नू अपने मत दी राखी लई बलिदान देके सेखता रम्दे विकास विच अनूठा अते इतिहासक योगदान पाया उना ने आद गरांथ दी स्थापना कीती पर हठ तरमी अते तवस्वी जहांगीर ने गुरु अर्जन देव जी नूँ पवित्र गरांथ विचों ओदे वल्लों इतराज योग समझी जन्दी कुछ विचार समगरी कटन लेकिया पर गुरु साहब ने इनकार कर देता उना देद इनकार ने बादशान उक्रोदद कर देता सूबा लहौर दी खिद्मत विच नौकरी कर रहे ब्रामन मंतरी चंदु शाह ने बादशान ने एक एक होर पड़काया के गुरु साहब बागी बिरती राक दे हन इसलई बादशान ने गुरु अरजन देव जी उते बगावत दोशला देता जहांगीर ने गुरु अरजन देव जीनू पारी जुरुमाना अदा करन्दा होक्म देता पर गुरु साहब ने उदे अगे चोक उनतों ना कर देती क्रोद विच आए बादशाने चंदू शाहनू गुरु साहब दी गुरु साहब दी गुरु तारी उना नू आद ग्रांत विच्चों इतराज योग समगरी कटन ले मजबूर करन्दा होते उना तो जुरुमाना वसूल करन्दा होक्म देता गुरु साहब वलों जहां गीर दिया अण उचित मंगा अस्विकार करन उते चंदू शाह ने उना नू गृफ्तार कर लिया अते उबल दे पाणी दी देग विच डबोया अते फिर गुरु साहब नू पाखदी होई लोहे दी तती तवी उते बिठाया अते सिर्विच तती रेता पाई इसे तरह गदार चंदू शाह ने गुरु साहब नू ती मई सोड़ा सो शेनू शहीदी प्रापत करन तक बेरैमी नर्त सिये देते इते इस गलवलते आंदेना बहुत महत्तव पूरण है के गुरु अरजन देव जी पहले सिक गुरु सान जिनानू दिल्ली दरबार वल्लों बगावत दा दोश लाके बेरैमी नर्त सिये देके मारिया गया गुरु अरजन देव जी दी शहादत सेक तारम्दे विकास विच एह मोडवारी कटना सी शहादतों पहला ही गुरु अरजन देव जी ने अपने पुत्तर अते जान शीन गुरु हरगोवन साहबनू आपनी अते आपने तारम्दी दुश्मना तो रख्या वास्ते फौज खड़ी करम्दी हिदाय दे दिती सी उना ने एवी हदायत कीती सी के दुश्मन दी ग्रेस्त विच आउन अते तसी चलन दी बजाए लड़दे होई शहीद होना बेतर है उस समय तक गुरु हरगोवन साहबनू पूरी तरह अनपव हो चुका सी के राज सी शक्ती तो बिना कोई वी तरम महफूज नहीं रह सकदा इसलई उना ने अमर सर विखे हथे आरबंद जो जारू सिखां दी एक सैनेक टपुड़ी कायन कीती उना दी फौज वेचे आठसो कोड स्वार अते तेनसो हथे आरबंद सेवक शामल सान जो लगातार उना कोड हाज रहें दे सान सेख फौज नू मजबूत बनोन दे सिलसले वजो उना ने अपने सेवका नू अकाल तक्त विखे कीमती तोफे पेट करन दी बजाए वदिया तो वदिया शाश्तर ते कोड पेट करन दा अधिश देता अपने नमे सिदांत नू सथाई रूप प्रदान करन हित गुरु हरगोबें साहिब ने मीरी पीडी दे संकल्पती सथापना कीती अधि इस दोरी प्रबता नू प्रतक करन लई उना दो किरपाना तार्ण कीती आ अधि श्री दरवार साहिब दे ठीक समणे काल तक साहिब दी उसारी कीती जित्थे इस दो प्रबता दे चिन वजों उना ने दो निशान साहिब गड़ देते मीरी पीरी दा संकल्प इस विचार नू पर गटाउंदा है के दुनियावी सत्ता दे प्रयोगतों बेना तरम पर फुलत नहीं हो सकता अते तारम्दी रैनुमाईतों बगेर संसारक सता नू सई देशा विच नहीं वरतिया जा सकता इस तो मगरों संसारक अते रुहानी ताकना सिख तारम्दे अनिखड अंग अते थम बढ़ गई ने इससे कारण ही गुरू हर्गो बिन साहिब नू संत सिपाही वजों याद कीता चंदा है गुरू हर्गो बिन साहिब अते उना दे हथियार बंदे जो जारू सिखातों पैपीत होए मुगल बाश्या जहांगीर ने गुरू हर्गो बिन साहिब नू अपनी फौज तोड़न अते फौजी अबियास करनतों बाज अउन ली गया प्रन्तू उना ने एह होकम मननतों ना कर देती इस दे फल्स फरूब उना नू अचानक शापा मार के ग्रिफतार कर ले गया अते गवालियर जेल विच कैद कर देता जदों गुरू हर्गो बिन साहिब नू जेल तो रहा कीता गया ता ओ पहला नारो ज्यादा सुचेत अते सावदान हो गय अते उसनों बाद कदे भी दुबारा मुगला ने हाथ नहीं आए पामे के उना मुगला नार कई जंगा लडिया ए उना दी फौजी प्रबता अते ने पुंता दा ही सबूत है के उना जिन्नी बारी भी मुगल फौज नार जांग लडि उन्नी बारी ही मुगला नू हरा देता उना ने आपनियां सफल फौजी सरगर्मियां दे बल उते असल मेंच मुगल सलतनत दे अंदर एक वखरा राजी स्थापत कर लिया से इस प्रापती सदका सिखां दरमयान उना दी साख ते रुत्बे विच पारी बादा हुया आपने सेवकां दरमयान उना दे अद्ब सथकार दा प्रबाव अजेहा लोडे दा बन गया सी के जदो शांती दे देना वेचे उन्नी फरवरी सोडा सो पंताली नू ओसंसार ते आ गए ता उना दे कई अनिवायान ने अंतम संसकार समें चिखा दिया लाटा वेचे शाडा मार देतिया अते मर मिटे अकाल चलाने तो पहला गुरु हारगोविन साहिब ने अजेही तकडी अते अजेत फौज कायम कर ले सी जो उना नू अपने तरम अते वजूद दी रख्या करन वेचे सहाई होई सोडा सो चौट इसमे वेच गुरु तेग बहादर जी गुरु हर क्रिशन साहिब दे उत्राद कारी बने अते उना ने अपने पिता वाणियां दो करपाना तार्न कीतिया गुरु साहे पगती अते शक्ती दसमेल सान गुरु नानक देव जी तो बाद ओ पहले गुरु सान जिना ने सारे पारत दी यात्रा कीती अते लोकानों हर पद्दर उते तक के शाई अते चार अते पक पातना लड़न लाई परे रिया उना दा संदेश सी पै काहु को देत नह नह पै मानत आन तो अस सभी बादशा औरंग जे वलों हिंदुआं उते कीते जा रहे जोलम ने ब्रह्मना विच दैशत फिला देती अते किसे मुक्ती दाता दी पाड़ विच किश्मीरी पंड़तां दे एक वफद ने किरपा राम ब्रह्मन दी गवाई हेट गुरु तेग बहादर जी कोड़ बचा वास्ते पहुंच की थी ओना दा दोख परेयावर लाप सुनके गुरु साहिब ने हिंदुआं दे तिलक अते जिंजूदी राखी दे मिशन दा बीड़ा चुकुन दा निरना लिया ये पहली अते आखरी वार सी के किसे होर तारम दे पैगंबर ने किसे दूजे तारम दे लोकां दे मनुखी हकां अते तारमिक विश्वाश दी बहाली दे संगर्श कीता ये तारम अते नियाखात निराले टांग दी जदो जय सी गुरु तेग बहादर जी ने 11 नवंबर 1600 पी अतरनू अपने सिखा पाई मती दास पाई सती दास ते पाई दयाला जी समेथ शीधी प्रापर कीती एक केही विडंबना है के जदो गुरु तेग बहादर जी ने कश्मीरी पंड़तां दे काजले आपनी जान शावर कर दी प्रांतू इना ही पंड़तां दी संतान पार्दी प्रदान मांतरी इंदरा गांदी ने सिखा नो इस दा इनाम दरवार सांते फौची हमला करके देत गुरु गोबिन सिंग जी नवंबर 1675 तद आपने पिता दे उतराद कारी बने जदो जनूनी अते जालम मुगल बाश्या औरंग जेबदियां बे मुहारियां दमन कारी फौजां दौरा सिख तरम अते सिख फौजानू लग पग सिथल कर देता गया सी गुरु गोबिन सिंग वास्ते होन सिथेल होई सिख फौजनू पुनर गठत अते पुनर उतिशात करना बहुत आउखा काम सी क्योंके गुर्गदी संबालन समें ओ अजेक शोर अवस्था वेचिसान। बाल अवस्था वेचिसान। वेचियाना तसीहा रहीं अपने पिता दी होई शहादत ने गुरु गोबिन सिंग दे बाल मन उपर डूंगा अते अमिट प्रवाफ बाया। उना दी मनों अवस्था अते नाड उना दी संपरदाय अते देश दी निगरी होई हालत इना सब स्थितियाने मिड़के उनान। अतियाचार कर्ण वाड़यां दा कट्र दुश्मन बणा देता। उना पिशल चा आतमारण हित लगा तार कई साल सिख पांत दी हालत नू कोखेया, विचारया अते इस दा विशलेशन कीता। अखीर उना सथिल हो चोके आपने तरम अते संपरदाय नू एक नमे रूप विच उसारन अते टालनली एक नमा ते उत्तम संकल्प सोचिया। गुरु सायव ने कोशना कीती के होण केवल खाल से दा बोल बाला होवेगा, सब मनुखानू लाजमी तौर ते एक ब्राबर होना पवेगा। उच नीच सब ब्राबर हान, जात खत्म करनी पवेगी, उनानू पॉल प्रापत करनी पवेगी अते चारे जातियानू एक जगा ते एक पांडे विचो खाना होवेगा। जालमा दा नाश करना पवेगा ते बुत पूजा बंद करनी होवेगी, हिंदू प्रथानू त्यागना पवेगा, ब्रामन दे जनेवनू रद करना पवेगा, अते केवल खाल सा रूप राही ही नेजात मिल सकती है। गुरुगोवन सिंग्जी ने खाल से दी रूहानी बुलंदी दे पांज सिदान प्रस्तृत कीते। उना ने एलान कीता के खाल सा पूर्ण रूप विच आपने मतनू समर्पत होवे अते इसनू ही आपना राई बर जाने। किर्त नाश, कोल नाश, कर्म नाश, तर्म नाश अते सर्व नाश ते सिदान ती पालना करे। पाव के ओ आपने पिछले वंच, खांदान अते पेशे दाहं कारते आगे, पिछले संसकारां तर्म अते सब दुनियावी मोध अत्यार करे। गुरु गोविन सिंग जी ने किया कि अज़ेहा करो अते सारा संसार तो अटा हुवेगा। ये साब सौनकी थे देखके अबरामन अते के शत्री तलमला ऊटे। प्रांतू त्रशकारिया अते दुरकारिया जातिया प्रसान होटिया। दबियां कुचणियां जाता ने गुरु गोबन सिंग नू आपनी पूर्ण शर्दा आते सिवावां दपरोसा देता पर सवरन जातियां दी तिल मिलाहट होर पड़ की यते उना विच्छों बाउत सारे गुरु साइब नू शट गे परांतु गुरु साइब ने होका देता के नीवियां नू पुच्छा चुकना चाईदा है अते होनतों त्रिसकारे होई लोक उना दे अंग संगरेंगे इंज दब्बे होई वर्गां दे बहुत सारे लोका ने सेखता रनू अपड़ाया अते खाल सा पंथ विच शामल हो गए गुरु गोगन सिंग जी ने एक लोहे दे बाटे विच पाणी पाया उस विच पता से मिलाए बाणी पड़ दे खंडे नाड उसनू हिलाया अते पंजा प्यारयां ते शिल किया इस रस्म किरिया नू पाहल दा नाम देता गया अते ए सिखां दा तरम प्रवेश दा संसकार है बाद विच गुरु जी ने पंजा प्यारयां तों खुद अमरे शक्या इस तरह खाल से दी सिथापना कीती गई अते सिखां नू सिंगां पाव शेरां विच बदल देता फिर गुरु सहिब ने अलान कीता के हुंटों खाल से दा नारा वाहे गुरु जी का खाल सा वाहे गुरु जी की फते होगेगा ओ अकाल पुरकतों बिना केवल गुरु गुरु जी सहिब अगे शर्दा प्रगटाऊंगे अते सिर्चिकाऊंगे उना ने होर किया गुरु सहिब ने किया के खाल सा पांथेदा हरेक मेंबर पंज का कार के इस गंगा की शेरा कडाते करपांता रन करेगा ओ अपने नामनार सिंग शब्द लगौणगे अते अपनी अनंत इच्छा शक्ती दे बढ़बूते किसे वी तरह दी सथेती विच द्रिडता पूलवेक डड़े रहनगे शश्तर उना दी सक्षियत अते शानवदा होन ओ हर समे त्यार बर त्यार रहन जालमा दा नाश करना उना दा पर्मतरम होवेगा अते दुश्मन दी ग्रिफ्ट विच आ जानते वी चड़दी कला विच रहन इस तरह उना ने खाल से नूँ एक विलखन पहचान दा मालक बनाया खाल से दी शुदी नू काइम रखन दे सिलसले वजों गुरू साहिब ने गदारा अते मत पेद रखन वाड़यां दे पंच फिरके नू सिख तरह विचों शेक देता ओ पंच फिरके इस प्रकार हान राम राइये, तीर मलिये, मीने पाव प्रिथिये दी उलाद जना ने गुरू अरजन देव जीनार विश्वाशकात कीता अते उना नू मारं दी शाजश रची सी मसंद जना ने गुरू साहिब दे अधकार नू चनवती देती सी अते गंगू शाहिए जदों 1704 इसमी विच औरंग जेब दिया शाई फोज़ाँ ते पहाड़ी राज़ाँ दे दगाबाज हिंदू राज़ाँ वल्लों अनन्दपुर साहिब विखे गुरू गोबन सिंग दे किरे दी के रबंदी कीती गई ता नौ मही ने लड़ाई चल दी रही बे अंत अंकणा दे बावजूद वी गुरू साहिब ने देलना शड़िया अते वीरता पूर्विक जंग लड़ते रहे शाई फोज़ाँ वलों के राज़ाँ शड़न दी सूर्थ विच हमला ना करन दे समझोते दी पेशकाश करनोते पोख अते होर तंगियां दे सताय होई सिंगा विचों बावत यह ने गुरू साहिब नो एप पेशकाश मंजूर करके किला शड़न दी राए देती तावी चाली सिंगा ने किला शड़न लई जोर देता अखीर गुरू साहिब ने खाल से दी बाव समती दे फैल से नुश्फ कार दे होई करीम साथ सो सिंगा समेथ केड़ा शड़ देता पर उना नो तोके नार चमकावर साहिब दे इस थान दे केर लिया गया ओथे गुरू साहिब दे दो बहादर साहिब जादे आने उना दे नजरां दे सामने मुगल फोजना लड़ दे अपने जाना वारिया उना दे दो छोटे साहिब जादे उना दे तोखे बाजरसो ये गंगु ब्रह्मन दी मकारी कारण सरहांद दे नवाब बलों जियों दे दिवारां में चिन दे गए जाद गुरु गोवन सिंग जी चमकौर साहिब तों बाचने कड़े ता उना नू पीर मुहम्मद जी दे नाड गुरु साहिब ने फारसी दी विद्या प्रापत कीती सी उस पीर मुहम्मद ने लुदे आना जेले दी समराणा तैसील दे पेंट बेलोल पुर विखे आपने कोड गुरु साहिब नो ठहराया गुरू साहिब ने पीर मुहम्मद नार पोजन कीता अते खाल से नो हदायत कीती के ओह नेक मुसलमाना तो दूर ना रहन अते ओना नार रोटी बेटी दी साज बनाई रखन गुरू साहिब ने मुसलिम दरवेशा वाड़ा नीला बाना पैनिया अते दमदमा साहिब नू चले गए जित्थे ओना नो ओरर निग्जी बने मिरन लई सदा पतर पेजिया पर गुरू साहिब ने खुदी पेशकाश थुकरा दिती गुरू साहिब ने ओर निग्फी बने एक एक पेजिया के ओना न उस ते प्रोसा नहीं है अते खालसा जालमा वरुद जंग जाई रखेगा उना ने औरिंग जेवनू पर सिद जफर नमावी पे जयाजिस रही गुरु साहिब ने औरिंग जेवनू हत्थों हत्थी दो वल्ली लड़ाई लड़न दी चनावती दी अते उस दे कपट अते जुलमा लई उसनों कोसिया स्तारां सो शेयतों लेके स्तारां सो साथ विच औरिंग जेव दी मौत तों बाद गुरु गोविन सिंग जी दी मदद नार बहादर शागदी थे बैठिया उसने गुरु साहिव दा सिनमान कीता जो के बाद विचना देड़ साहिवल चले गए जित्थे वो स्तारां सो आठविच जोती जोद समा गए इस तों पहला उना अपने पैरो करानों क्या के उना खालसे नूं अकाल पुर्थ जो अकाल मूर्त है उस दे सपुर्थ कर देता है जो गुरु दे दर्शन करना चाहे ओ गुरु रंच साहिव दी खोज करे गुरु खालसे दे अंग संग रहेगा निश्चा थे विश्वाश रखना जित्थे भी पांच सिंग पांच प्यारे कठे होणगे उत्थे भी मैं हाजर रहाँगा गुरु गोगन सिंग ने खालसा पांच नू फौजी ली हाँ ते जथे बंद कीता अथे इनकलाब लेओन अथे कटो कट पंजाब विचे खालसा राज़ी सिथापती विचे सहाईगोंड वाड़ी हालात पैदा कीते उना ने आपने दोवाड़े बहादर सेख किसान नहीं अथे दब्बे कुछले लोकानों एकतर कीता जो उना दी जोशीली फौज दा तुरा सन प्रांतु वो आपने मिशन नू सिरे ना लगा सके अथे जीवन दे महतव पूरण दिना विचे चलाना कर गए फिर वी काट तो काट उना ने पवेखवास ते रा पद्रा कर देता ते खालसा राज दी सथापना नुजी की नी बना गए उना तो बाद खालसे दी अगवाई लई बंदा सिंग बहादर अगे आया जिसने सपष्ट रूप विच खालसे नुदस में गुरू दे जीवन देश दी पूर्ती हित केसरी निशान हेट एकठा कीता खालसा फौज ने स्रहांदनु मलिया मेट कर देता ते लुटिया सूबे दरवजीर खान जिसने शोटे सहब जादयानु निहां विच चुणेया सी अते गदार गंगू ब्रामर नु सोद दिता इसे तरह खालसे ने मसूम शोटे सहब जादयान दी शहादत दा हक लेया उना तों बाद बंदा बहादर्दी अगवाई वेच खालसा फौज ने 1709 तों लेके 1716 दरमियान कई जंगा जितिया खालसे ने इस समय दोरान वड़ियां वड़ियां कुर्बानियां की थिया गुरु गोबिन सिंग तां जिंदा नहीं सान पर जेडी जोत उना ने जिगाई सी ओ होर पर चांड हो थी इस दोरान सेख लहर नो उस समय बहुत नुकसान पुझा जो दो बंदा बहादर्दी हार हो गई आते उनु ग्रिफ्तार करके तसीय दे के शीद कर देता लिए बंदे दी हार दा कारण खालसा ही दला विच फुट पैजगना सी बबा बंदा सिंग बहादर्दी शहादतों बाद खालसा फाज लीडर्शिप तो बंजी हो गई सी इस स्थिती दा लाब अठाउंदेयां मुगल बाश्या दे अदेशां उते कम करदे होए जावर जक्रिया खान यहिया खान अते मीर मनू एक तो बाद दूसरा सदी दा चौथा हैसा करीब 25 साल पे रह मीनड सिखाना दमन करदे रहे उना ने सिखां दे सिरां दे मुल पाए डरपोक सिखां ने मौतों बचन लई अपने केस अते दाड़े कटले और बहादर अते अचारियां वरोद गुरिला जंग जारी रखनी पहाड़ां ते जंगलां में जालोके गुरु गोबन सिंग जी दे पुराने साथी अते अनुयाई पाई तारु सिंग ने एक देखनी योग मिसाल काम कर लई खाल से अते उस दे मत दी राखी लिया अपनी जान कुर्बान कीती जदों लहौर दे सूबेदार मीर मनू ने अपने ब्रह्मन मंतरी कौडा मल दे नड़ दर बार साथ अमर सर नू टैटे दिकीता अते पवित्तर सुवर नू मलबे नड़ पूर के ब्यादवी कीती तां जसा सिंग अलुवाडिये ने लहौर दे चिडाई कर देती अते बुरी तरह लुटेया सूबा लहौर अते गदार ब्रह्मन पाजिनिकडे अते आपनी जान बचाले पर खालसे ने आपने पवित्तर गुर्ताम अते सुरोवर दी ब्यादवी द बदला ले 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 जसा सिंग अलुवाडिये ने लहौर दे कबजा कर लिया ओ थे खालसा राज दी कोशना कर देती गुर्गोवन सिंग दी प्यारी याद विच एक रुपएदा सिका जारी कीता खालसे ने दरवार साहिब दी मुड उसारी कीती अथे पुवित्र स्रोवर दी सफाई कीती स्तारा सो बाट विच एमद शाअबदाली ने पारत अथे पंजाब उते हमडा कीता दरवार साहिब नो तबाह कर देता थे पुवित्र स्रोवर नो सिखां दे वड़े होई सिरां दे टे रहनाड पर देता एरान लई वापसी तो पहला उसने एक गड़ार हिंदू काबली मलनु लहौर दा सूबेदार था पिया इस नीच हिंदू सूबेदार ने अगो मसा रंगड़ दरवार साहब दे प्रवां थाब देटा जिसने पुवित्र गُरताम दे अंदर तमाकू हुका ते शराप पीके पुवित्रता पांग कीती सुखा सिंग आते मैताब सिंग ने मसा रंगड़ दरबार साइब अंदर ही सहर लाया ते इंज सिखा ने एक वर फिर पुटर गुर्ताम दी विद्वी दा हक लेया इस समय तक पंजाब दे कई हिसेयां आते इस तोंबार तक काफी गंदी विज़ शोटियां वडियां मिसलाने पैर जमारे साने उत्तर परदेश विच अवदतों लेंके पाकिस्तान दे सिंद तक इना मिसलान दा प्रबाव सी कदे कदाईं गाहे वगाहे दे आपसी चगड़यां दे बावजूद मिसलान दे मुखी स्तारां सो चोंट विच अमरे सर विखे एकठे होये अते उनाने खाल सा राज दी प्रबता दा एलान कर देता उनाने गुरु गोगन सिंग जी दी याद विच देग देग फते दे शब्द उक्रिया होया एक नमा सिक्का जारी कीता इना मुखीयां ने साल विच एक वार अमरे सर विखे एकठे होके गुर्मत राही आपसी मत पे दूर करन लई सरवत खाल सा बलाउन दा भी दरना कर लिया उना दे सांजे यतना अते मुगना उते उना दे अजेंटां दे खिलाफ को ठोर जंग ने अखीर महाराजर अरण जी सिंग वलों 1789 सेख सलतनती सथापना दा रापदरा कीता किन्नी बदकिस्मती है के खाल सा फोजवलों अपने खून पसीने नड़काइन कीती सलतनत दा 1889 वेच महाराजर अरण जी सिंग दी मौतों बाद पतन हो गया अते 1889 वेच त्यान सिंग डोगरा, गुलाब सिंग डोगरा, लाल सिंग अते तेजा सिंग वरगे उस दे हिंदू विश्वाश पातरां दी गड़ारी कारण इस उपपर अंग्रेजान दा कबजा हो गया लाल सिंग ते त्यान सिंग दोनों गोदे मिसर सान दे हिंदू सान होर भी बाद कारण हान जेना करके सिखराईदा पतन दे नाश होया जे मारा जरन जी सिंग ने निश्टा आते दृता नाण खालसा ऐ फलस्फेदी पालना कीती हुंदी खालसा फौज ते काली फूला सिंग आते हरी सिंग नडवा जह सूर में आते परोसे योग सिख जरनेलना उते परोसा कीता हुंदा आते उना नो महत्तव कूरण आओ दे दे ते हुंदे जे में के उसने त्यान सिंग आते गुलाब सिंग डोगरें आते लाडा सावन माल जो खालसे दे लोकवें दुश्मन सान उना नो बक्षिस कीते सान ता जरूर ही ओ आपने पिछों सेख सल्तनत नो चलदा रखनली को उत्राजकारी शट जानता इते एक काबले गौर है के काली फूला सिंग थे हरी सिंग नडवा जिना ते रण जी सिंग नो प्रोसा नहीं सी उना ने सेख सल्तनत अथे खालसा पांथ दी राखी करते हुए मैदाने जंग विच आपने ये जानना निशावर कर देती हैं जद कीती ओ लुक में पद्दर होते अंग्रेजानान मिलके काम कर दे रहे अते इस ताथ दी बाद विच पुष्टी हो गई जदो ठारा सौ नेंजा वेच सेख राज दे आंततों बाद अंग्रेजाने जमू किश्मीर गुलाव सिंग डोगरे नू तोफे बजों पेट कर देता अते लाल सिंग अते तेजा सिंग नू भी उना दे विश्वाश का अधवाड़ियां कारवाईयां बदले टुक वाए नाम देता माराजर अरण जी सिंग दे राज दोरान सेख तारम विच निगार आउना शुरू हो गया सी क्योंके ना ता माराजर अगर गोगन सिंग जी वलनो कोशित फर्सफे नू समझ सक्या ते ना ही उसने हर गोगन साहे वलों दरतार्त मीरी पीरी दे संकालपती पालना कीती जदों अंग्रेज जाने अठारा सो अनिंजा वेचे पंजाब नू जेत लेया आते आपने राजनार जोड लेया ता ओ सिखा दी ताकत आते शानों शौकत प्रती पूरी तरह सुचेत साना ओ एवी जान दे साना के सिख शक्ती गुर्दवारियां विचो उबर दी है इसलई उना ने तार में के शक्ती वाडियां इना संस थामा उते आपने एजन्टा रही ने यंत्रन करके सिख तारनों नकारा करन दी एक कोजी व्योंत सोची आपने निशाने दी पैरवी है तो उना ने हिंदू महांता नों इतिहासक अते महत्तव पूर्ण गुर्दवारियां दी प्रबंदक स्थावत कर देता मिसाल वजयों महांत नरायन दास अते महांत साथू राम दो में सेख विरोधी तता नू करमवारना कान जाइब आते दरबार साहब अमर सथे प्रबंदक लाया गया जिनूनी अते प्रेष्टे हिंदू महांता ने गुर्दवारें विचे मूर्तियां दी सिथापना कर देती है ते हिंदू करमकांड अते रासम अरम देती है जिनानों सेख गुर्वाने निंदेया अते तेया गया सी इस टांग देनाड महां ताने दुबारा सेखता रमनू हिंदूता रम्दे बुरे प्रबाव हेठ लियांदा अते वड़ी पतर दे उते राड़गड कीता इससे मोके ही आरिय समाईदे बानी दयानान सरस्वती ने हमला वरी टांग नाड सेखता रम्दे बुरोद महां मिशेड देती उसने गुरु नानक साहिब अते गुरु गोवन सिंग दी नुक्चाची नी कीती अते गुरु रंसाइब जी नुवी पंडिया सिखी विरोदी उसदे परचारनू शरदालू सिखा जिना सिंग सबामा बढाईया शुरुमनी एकाली दाल अते चीफ खासा दिवान सिथावत कीते उनाने कारगर टांग नाल ठलिया इना संसथावा ने आरिया समाजियां वलो रंभी बादनीती वाली मुहमदा जवाब भी टाकरा कीता अते सेख जथे बंदियां ने इतिहासक गुर्दवारयां दा प्रबंद वापस लेन लई जदो जायद कीती उना इतिहासक गुर्दवार्यां दे संचालन लई गुर्दवारा प्रबंदक कमेटी दा गठन भी कर लिया अंगरेज हाकमा नू श्रोमणी गुर्दवारा प्रबंदक कमेटी नू कनूनी मांता देन ली मजबूर कर देता गया अते उना ने इस मन्तव लई उन्नी सो पच्ची वेच गुर्दवारा एक्ट पास करके श्रोमणी गुर्दवारा प्रबंदक कमेटी नू पंजाब दे इतिहासक गुर्दवारें दा संचालन करन वाडी एकको एक अदार्त संस्था वजो मांता दे देती इस तरह हिंदुआं वलों अंगरेजान दी मिली पोगतनाल सिखी नू हिंदू मत विजजब कर लेंड दे बदनीती परे यतन सफलता पूर्वक ठोस कर दते गय सी ननकाना साहिब अते सिखान दे मुकदश अस्थान शी दरवार साहिब समेत ते हासक गुर्दवारें दा प्रबंध प्रेश्ट अते दुराचरी महंतातों सिखी सिखान नू पारी जाननी नुखसान उठाके लेना प्या जदों अंग्रेजाने उन्नी सो संताली विच अजादी बक्षी ता उनाने मुसलमानानों पाक्स्तान देता अते बाकी साड़ा पार्त हिंदुआनों पेड कर दता मौनदास करमचंद गंदी जवालनाल नेरू अते होर हिंदुने तामा दे कप्ट कारण सिख बिपता विच किर गए मास्टर तारा सिंग्मों विए मुसीबत से हिड़न लई बराबर दोश दिता जा सकता है इना हिंदुने तामा ने सिख ने तामा नाल एकरार कीता कि अजादीतों बाद सिख नू उत्तर पच्चमी पार्त विच एक विशेश खिता दिता जावेगा जित्ते उहो अजादी दा निग मान सकनगे अते आपने तारम अते सब्याचारों पर फुलत कर सकनगे पर जदों कप्टी हिंदुना नू उन्नी सो संताली विच अजादी मिल गई अते उना ने आपनी ताकत जमालेई ता उना सिख नड कीते वादे बड़ी बिशर्मी नड वसार दते केवड एना हिन नहीं के उना नू एकरार कीता गया खिता नहीं से देता गया सगों सब्दानक तौरते भी सिख नू हिंदू ता रम्दा अनिकड अंग बना लिया गया जिस हिंदू मातनू गुरु साहब ने सड़े चार सदियां तो भी पहला निंदिया अते त्याद गया से पार्ती सब्दान वेच तारा पच्ची ओदे वेच शामल कीती गई जेदे वेच सिख नू हिंदू लिक्या गया है ए हिंदूआ दी सिख मातनू लुक में साधना रहीं हड़पन दी चुतराई पली चार सी जदों पार्त सरकार ने सूबयानों बोली देदा अरते पुनर गठन कारंदा फैसला कीता अते 1908 वेच मर्द शुमारी कीती गई ता पंजाब दे वसनीक हिंदूआ वल्लों आपनी मात पाशा हिंदी दर्ज कराई गया पावें के वेच आपने करावेच अते होरना नल गालबा दोरान शुद पंजाबी बोल दे सान पर उना ने अपनी मात पाशा फिर भी हिंदी लखाई एहे हिंदूआ दा सिखानू पंजाबी बोली दे उते अदार्त सूबा मंगर दे सवदा आनक दे बुनियादी हक तो वांजा रखन दे एक कोजा यतन सी अजाए हिंदूआ दा सिखानू पंजाबी बोली दे अदार्त सूबा मंगर दे सवदा आनक दे बुनियादी हक तो वांजा रखन दे कोजा यतन सी अजाए हिंदू जो आपनी मात पाशानर तरो कर सकते हन उना वलो आपने जाती हितना हते खुद गरजी ले आपनी मात पूमीनर दगा कीते जानदा अनुमान भी सैजी ही लाया जा सकता है इस तरीके तोस्भी हिंदूआ ने आपनियां गिनियां मिथियां चाला रही फिरका प्रसी दे बीज बीजे हन अते बाद विच हो इस दे अबार्दा दोश दूजियां सिर मडन लई बाक बाक कर दे रहीं दे उननी सोश पिंजा वेच हिंदू बाओ गिनती वाड़े सारे सूबियां दा पाशा दे अदार्दे उते पुनर गठन कीता गया पर पंजाब नों पहला सोची होई व्याँत अनुसार दो पाशाई सूबा इलान आ गया सिख्छा ने होरश ले गया मैसूस कीता सांजे पंजाब दे फिरकू हिंदूआ ने पंजाबी बोली ते अदार्द सूबा बनन दे वरोध अंदोलन शुरू कर देता ए वरोध दी अंदोलन पारत सरकार जेडी के बाओ गिनती हिंदू पर बावाड़ी सी उना दी शैते रम्बे अगया सी फिर वी अकाली दाल दी दहाका पर लम्मी जदो जहेद ते कीम्ती जाना दी कुर्बानी मगरों उना कटे शांगे होई पंजाब दे रूफ विच एक नवंबर उन्नी सो श्याट नू अंशक निशाने दी प्राप्ती कीती जिस विचो हरे आना अते सूबे दी राइता नी चंडीगड मनफी सान केवल इना इना नहीं पंजाब दा एक विशाल इलाकाई हिस्सा जिस विच शिमला डलहौजी कुलू मनाली लहौल स्पीती अते तरमशाला शामल सान हिमाचल प्रदेश विच शामल कर देते इस वड़ी बेन साफितों इलावा पारसरकार ने पाकडा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड अते दर्याई पाणिया दी वंड सबंदी एक्तियार आपने कोड राख ले शिरोमणी ये काली दाल ने होर मंगा देनाल हिमाचल प्रदेश अते हर्याणा नों दित्ते गे पंजाबी बोल दे इलाके के अंदर शाष्ट प्रदेश चंटीगड आद वापस करन अते नंदेड साइब अते होर ना सूबियां वेचे स्थित इतिहासे गुर्दवारां दे कंट्रोल लेंड दे इरादेनाल आड आल इंडिया गुर्दवारा एक्ट बनोन दी मंग कर देयां फिर मोर्चा लाता पर पारत सरकार एनी सौकी रजामा दहोन वाडी नहीं सी जदो मोर्चा अपनी सिकरते सी ता परदान मातरी इंडरा गांदी ने उननी सो सत्र विच एक पुर्सकारदा इलान कीता जिस विच ए तवजीज रखी के जे अबोहर अते फाजल का जो पंजाबी बोल देला के हन चंडी गड़ दे एविच विच हरयाना नो देते जान ता चंडी गड़ पंजाब नो दिता जा सकता है एक खुल मखुला फिरकू प्रस्ताव सी जदो सिक केंदर सरकारवलों निरंतर वितकरे अते तरोदा शिकार हुंदे रहे ता अकाली दर आपनिया मंगानू नमास रूप देन लई बेवस हो गया इस मांतवले ये काली दालने एक मताव लेकिया अते अक्तूबर उन्नी सोत्यातर विच अनांदपुर साहिब विखे इसनू परवानगी दे देती इसे मते नूँ ही अनांदपुर साहिब दा मता क्या जानदा है इस मते दे प्रमुख आंशहान के केंदरी सरकार रखे विदेशी मामले संचार अते करां शक्तियां सूबियां दे सपुर्द कीतियां जान ता जो असल फेडरल तांचेवाडी सिरकार नूँ अमल विच लियांदा जा सके इसे विच एवी मांग है के लोकानू पिस्तौल तों लेके ती बोरदी कारवाइं तक देह थे आरखन दी खोल देती जाए में शर्ते के जाए जाफता परादी ना होवे आते वो अपने शाष्तनानू अधकारियां को डरेजिस्टर करवाई ए मता अक्तूबर उन्नी सो ठतर विच लोदी आने वेखे होई काली दाल्दी सलानना कानफ्रांस वेच सोधे होई रूप विच अपनाया गया सेख तारम्दे सुबनू विगाडन अते इस दियां मौलक प्रम प्रामा वेचे उल्ट फेर करन दे एरादे नाल पारत सरकार ने नरंकारियां रादा स्वामियां अते एहोजे होडनानू सिखा अते उना दे तारम्दा विरोध करन लेई मदद अते हलाशेरी देती जीवन दियां पतेद पागनामां दा तारनी होन दे बावजूद पारत सरकार ने विशेश करके इंदरा गांदी देगवाई हेट नरंकारियां दे फिलाओ लई उनानू हर तरह दी मदद दिती क्योंकि ओ खुलके सेख तरनू चणोती देंड़े समने आगे सान एही गल निरंकारी चाओं दे सन निरंकारी मुखी गुर्बचन सिंग दा मनोबल वदा ओनहित इंदरा गांदी ने उसनू महत्तव पूरण दरजा देना परवाण कीता वदेशा वेच स्थित सारे पारती सफार्त खानेयानू गुर्बचन सिंग नाल विशेश वरताओ करंदिया हदायता देती हैं गईयां कांगरस दे शाशन हेटले सूबयानो वी जहिया देश देते गई गुर्बचन सिंग नो दिती गई इस सरप्रस्ती ने उस दी हों में नो होर भी वदा देता सिखां दी बहु गिनती क्योंके पंजाब विच बास दी है इसलिए निरंकारी मुखी दा मुख हमला इस सिख बहुत आत वाले सूबे वेची सी आपने निशाने दी पूर्चिली निरंकारीया ने विलास माई अकाखे आवाँ दे पैगंबर गुर्बचन सिंग दे गवाई है इट सिख गुरुआ अते सिख तारम दे खिलाफ महेम अराम बजेती उसने गुरु नानक देव जी दी अलोचना कीती अते उना नू पिखारी दे तौल बयानेया उसने गुरु गोवन सिंग जी नू शिकारी अते अवारा केके पंडिया इसतना उने सिख गुरुआ दी खिली उडाई है अते उना दे तारम अते उत्तम उपदेशा नू चणौती देती इसतना इलावा नरंकारिया ने अवतार बानी अते योग पुरुष सरलेख एठ गुरुबचन सिंग दे पूरव अदकारी अवतार सिंग नू होन तक तरतीते पैदा होया एको एक असली ते महान रभी अवतार दरसा के ओधी उस्तत कर देया होया दो पुरुष का परकाश्ट की थिया एक कटिया पुरुष का सारे सिख गुरुआं सारे तरमादे फरिश्टेयां अते महान पैगंबरां दा अन्रादर कर दिया सन हाथ इस गालनों पर चार दिया सन के अवतार सिंग ही सच्चा पैगंबर सी जो के मनुखता दे इतिहास विच बेजोड़ा है एस सिखी नू बहुत वड़ी वंगार सी क्योंके उस दी मूल बने आदनों ही चटका लग रहा सी सरकार दी सरगरम सहाइता नाल गुरबचन सिंग ने सिखी वरोद महिम अरंब दिती जिस दा मुख दखल उसने पंजाब वेची रख्या ग्यानी जैल सिंग जो खुद भी संदे पूरण एखलाक वाला मनोख सी ओने गौपतर रूप वेच दरिंकारी मुखी दी हमायत कीती ग्यानी जो दो पंजाब दा मुख मातरी सी ओने हर देव सिंग शीना नामी आईएस अफसर नो पंजाब दा मुख सकत्तर बना देता ए हर देव सिंग शीना निरंकारी मुखी गुरुबचन सिंग दा कटड समर्थक सी अथे उसने कई उच्चे अथे हेखले दर्जे दे अफसरा नो नावाजब लाब बक्ष के नरंकारी फिरके दी वलगन विच ले आंदा जहे सारे संदे पूरण किरदार वाड़े सरकारी मुलाजमा दी पद उनती करके उनानु सूबा प्रशाशन विच मात्व पूरण रुतबे सौपे गे सरकार दे जोरदार था पड़े नाड नरंकारी याँ दी मनहूस लेर गुरु नानक अथे गुरु गोबिद सिंग जी दे खाल से दे तारमनू खोरा ला रही सी ये बहुत हरानी जानक है कि ना ही काली दल अथे ना ही श्रोमनी गुर्दवरा प्रबंद कमेटी ने इसके नाउने सिख वरोदी हमले नू रोकन लई कोई कश्ट उठाया ये सिर्फ दमदमी टकसाल सी टकसाल ने संतकरतार सिंग दी नौजमान लीडर्शिप दीन नरंकारी मुखीदियां सेख विरोधी कारवाईआं दा टाकरा कीता हते इरानू बंगारिया जदों नरंकारियां अते टकसाल विचाले जंगती लकीर खिची जा चुकी सी तदे ही बदकिस्मती नाळ संतकरतार सिंग जी एक दुरकटनाद शिकार हो गए अते जीवन दे परजोबन वेच सोडा अगास्त उन्नी सो स्तरनू चल वसे होन संतकरतार सिंग जी दे उत्राद कारी संत जरनैल सिंग पिंडरा वाड़यां दे मोटे आउपर ए जुम्मेवरी आनपई के ओ काफराना कारवाईयां विच मश्रूफ नरंकारियां दे खिलाफ लड़ाई नू जारी दखन जदों संत जरनैल सिंग नू दांदमी टकसाल दा मुखी था पिया गया ता ओ मसा ती वरेयां दा सी इसलई बुड़ी अकाली लीडर्शिप ने उसनू अलड़ सिख दारू समझ के अनहोयां वाग नजर अदाज कर देता पर जदों ओ सूर्ज वांग चड़के आया हुसन सार यानू महत्तव हीन बनाड़ता अकाली लीडर्शिप अते ततकाली पार्टी जानसंग दी हमायत प्रापत परकाश सिंग बादल दी अगवाई हेडली पंजाब सरकार दे वरोध दे बावजू थोड़े को साला वेची औस सेख पंथ दे तार्मिक अते राजनीत का मामलियां उपर हावी हो गया इवें सांत चर्नैल से इनेक बहादर जर्नैल दी तरां एको ही समें निरंकारी वर्ग अकाली दाल सूबा सरकार हाथे केंदर सरकार दी वरोध दा समना कीता जहे विरोधी यते दालदल परे हलातां विच एकले तौर ते विरोधी शक्तियां सामने डटना आते अंदोलन शुरू करना किसे सदारन बुद्धी वाड़े वक्ती देवास दा रोग नई सी उसदा मोख निशाना केवल निरंकारी हम लेनू नकाडा करना ही नहीं सी सगों अकाली दालवलों अक्तूबर उन्नीसोती अत्तर विच अपनाये गए अनांदपुर साहिब दे मतेनू लागू करवाण लई संगाश करना वी सी अते जे केंदर सरकार इस मंग दी पूर्ती करन तो इनकार करे ता फिर इंडियन नैशनल कांगरस वलों अगास्त उनीसोत संताली विच जादी प्रापत करन तो पहला से खानल कीते गए खुद मुख्तियार राज दे वादे दी पूर्ती दी इच्छा पर गटाउना सी अकाली दालने ए मंगां कुड़ा दान विच सुट छडियां सन अते होनवी बड़े अराम पूर्वे केना नू मुड सरजीत करन द जेता पुला देता है अकाली दालनू केवल सता तो बार होन समें ही अननदपुर साथ दे मते नू मुड खोलन दी इलत है उन्ज इसनू विलेड के गळी चेहिट राख देन देहान अते उपर सुतेरिंग देहान